हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो और चैनेल, इन टूदेज वीडियो, आई विल सो यू, हाउ टो इंक्रेज भार्चॉल रैम इन यूर सेमसंग डिवाइस, बार्चॉल रैम एक ऐसा फीचर से है, जो आपके फोन की परफॉर्मेंस को बढ़ाता है, इसमें अपके इंट्रेन स्टोर्च का कुछ हिस्सा भार्चॉल रैम में कौनबट किया जाता है, इससे अप कहीं सारे एप्लिकेशन एक साथ चला सकते है, स्मूथ्री माल्टिरसिंग कर सकते है, भार्चॉल रैम में एड कारने के लिए सबसे पहले फोन के सेटिंस में जाना दोस्तों, मेमोरी ओप्शन के अंदर रैम प्लास फीचर्स देखने को मिल जाएगा, अगर ये फीचर्स आफ किया हुआ है, तो इससे पहले टर्न ओन कर दीजिए, इसके बाद डिवाइस रिस्टर्ट करना होगा, रैम प्लास में कोई भी सेटिंस चेंज करने के बाद हर पर आपको डिवाइस रिस्टर्ट करना पड़ेगा, डिवाइस स्टार्ट होते ही, आप दुबर रैम प्लास सेटिंस में चले जाएए, यहां पर आपको दो जीवी से लेकर आट जीवी तक बार्चुल लेम बराने का ओप्शन दी गई है, ये इंटर्ना स्टोरेज की हिस आपका इंटर्ना स्टोरेज था एक सो आट जीवी और आपने चार्ज भी भाट्शो लेम यहां एड किया है, अब क्या होगा, एक सो आट जीवी से चार्ज भी माइनस हो जाएगा, मतलब आप एक सो चब्वीज जीवी इंटर्ना स्टोरेज यूज कर सकते हैं, बाद में जब आप रैम प्लास आप कर देंगे, तब इस स्टोरेज दुबड़ा इंटर्ना मेमोरी के साथ एड़ हो जाएगा, तो दोस्तों इस तरीके से अब अपने फोन में रैम स्टोरेज भाड़ा सकते हैं, उम्मीद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेल्फूल तो हमरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया